किसान भैया नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल best farming में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्याज के भाव को लेकर। आने वाले समय में प्याज का क्या भाव रह सकता है, प्याज के भाव में कितनी तेज़ी बन सकती है, फरवरी व मार्च महीनों में प्याज का भविष्य क्या रहेगा, प्याज में कितनी तेज़ी बन सकती है। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम कुछ आंकड़ों के अनुसार प्याज के भाव के बारे में बात करेंगे। आने वाले समय में प्याज का भविष्य क्या रह सकता है। किसान भाइयों, आप अपने माल को खरीदने व बेचने का निर्णय अपने स्वयं के मार्ग से लें। वीडियो में आखिर तक बने रहिए और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दबाए पास के बेल आइकन को, ताकि आगे भी आपको खेती से संबंधित व मंडी भाव की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे प्याज के भाव को लेकर। किसान भाइयों, अभी मौजूदा प्याज के भाव की बात करें तो अभी प्याज का भाव 20 से 30 रुपये के मध्य प्याज का भाव देखने को मिल रहा है। अभी प्याज के भाव में काफ़ी सुधार देखने को मिला है। अगर प्याज के भाव में ऐसी तेज़ी होती रही तो आने वाले समय में प्याज के भाव में काफ़ी ज़ोरदार तेज़ी बन सकती है। किसान भाइयों, यह तो बात की हमने प्याज मौजूदा pyaj bhav की। अब हम बात करते हैं कि आने वाले समय में प्याज का क्या भाव रहेगा। किसान भाइयों, जैसा कि अभी मंडियों में प्याज की आवक धीरे धीरे कम देखने को मिल रही है। किसान भाइयों, वही अगर प्याज की अच्छी खासी मांग होती है तो प्याज के भाव में काफ़ी ज़ोरदार तेज़ी बन सकती है। मंडियों में प्याज की आवक कम होना, प्याज के अच्छी खासी डिमांड निकलकर सामने आना और अगर विदेशों में प्याज का निर्यात शुरू होता है तो प्याज के भाव में काफ़ी ज़ोरदार तेज़ी देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, अभी मंडियों में प्याज की आवकें बहुत ही कम देखने को मिल रही हैं, जिसके चलते प्याज के भाव में दिन प्रतिदिन तेज़ी देखने को मिल रही है। अगर मंडियों में प्याज की आवक कम होती है, प्याज की अच्छी खासी मांग होती है तो प्याज में ज़ोरदार तेज़ी बन सकती है। किसान भाइयों, अनुमान तो यही है कि आने वाले समय में प्याज के भाव में काफ़ी ज़ोरदार तेज़ी बन सकती है। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक अपने किसान साथियों के साथ शेयर करें।